नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel बाजार के पंडित में। तो दोस्तों, अगर आप इस तरीके के प्रॉफिट बनाना चाहते हैं तो सिंपली मैनर में देखिएगा आपको क्या करना है। एग्जैक्टली आपको हमारा Telegram channel ज्वाइन कर लेना है, जहां पे कल मार्केट ओपन होने से पहले टाइम प्रेडिक्शन आएगा कि कितनी देर में BankNifty ऊपर या नीचे जाएगा। तो दोस्तों, बहुत बड़ा अपडेट आ रहा है और अपडेट आपका देखिएगा अडानी जी के स्टॉक से रिलेटेड है। The times of India पे जाके आप पढ़ सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट है, ये एक सर्वे है और अगर सर्वे अच्छा हो रहा है तो इसका मतलब है कि आगे चल के स्टॉक मार्केट के लिए काफ़ी अच्छी बात है। दोस्तों, कोई भी पर्टिकुलर न्यूज़ होती है, किसी भी स्टॉक से रिलेटेड होती है, तो मार्केट इस पर एक बार बिहेव करता है, दो बार करता है, तीन बार करता है, बार बार देखिएगा नहीं करता, क्योंकि कुछ समय बाद वो स्टॉक या फिर देखिएगा जो न्यूज़ होती है वो पुरानी हो जाती है, तो मार्केट उस पर रिएक्ट करना बंद कर देता है। चाहे वो कितनी भी बड़ी अपडेट हो, चाहे वो फेड की तरफ से आ रही हो, चाहे State Bank of India, RBI या फिर कोई भी बड़े बैंक की तरफ से आ रही हो, कुछ भी हो रहा हो, लेकिन आपको पता है कि जो शॉक्स होते हैं वो धीमे धीमे समय के साथ पुराने होते चले जाते हैं और फिर मार्केट स्टेबल हो जाता है और फिर अपने ग्रोइंग ट्रैक पे वापस आ जाता है। तो कुछ ऐसा ही सर्वे किया गया है कि अडानी के शॉक के कारण देखिएगा जो फॉल आया है कैपिटल मार्केट में वो तेजी से घट रहा है। अगर आप देखेंगे तो वो तेजी से घट रहा है और आगे चल के मार्केट अडानी जी के स्टॉक से रिलेटेड चीज़ों पे हो सकता है रिएक्ट ना करे। तो आप समझ सकते हैं कितनी बड़ी बात है, क्योंकि जैसे ही अडानी जी के स्टॉक से रिलेटेड कोई अपडेट आती है तो उसका इम्पैक्ट पड़ता है सारे पीएसयू बैंक पे, और पीएसयू बैंक पे अपडेट पड़ने के बाद वो सीधा BankNifty पे इंपैक्ट करता है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि अभी नहीं पड़ेगा, आने वाले टाइम में कम होता जाएगा, धीरे धीरे कम होता जाएगा अकॉर्डिंग टू this सर्वे, क्योंकि लोग बेट कर रहे हैं इंडिया की जो ड्रीम इकॉनमी है फाइव ट्रिलियन इकॉनमी पर, इंडिया के बजट पर, इंडिया की कॉर्पोरेट गवर्नेंस पे, इंडिया की गवर्नमेंट पर और इंडिया के इनिशिएटिव्स और एक्शन पे। ये बड़ी बात होती है। तो आप देख सकते हैं signs are fast emerging that investor in stock market are moving beyond the Adani group. तो अगर आप देखेंगे कि इन्वेस्टर जो है वो अडानी ग्रुप के शॉक को किनारे करते हुए अब आगे बढ़ रहा है। Local money manager are bullish on the outlook for the year, यानी कि स्टॉक मार्केट को लेकर जो डोमेस्टिक फंड मैनेजर हैं वो बुलिश हैं और overseas fund manager are starting to trickle back into 3.1 trillion equity market. तो आप समझ सकते हैं कि जो फॉरेन इन्वेस्टर भी हैं, एफ I Is भी हैं, पिछले तीन चार दिनों में उन्होंने बाइंग करी है, आपको भी पता है। तो वो भी इस पर्टिकुलर ट्रैक पे कैपिटल मार्केट को, इतने बड़े कैपिटल मार्केट को, इमर्जिंग कैपिटल मार्केट को लेकर बुलिश है। ये बड़ी बात है। अभी मैं आपको सर्वे दिखाता हूं, लेकिन वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, क्योंकि आप वीडियो को लाइक करेंगे तो ऐसे टाइम पर इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी। तो आपको पहले बताना चाहूँगा कि पूरी तरीके से जनवरी का महीना और फर्स्ट वीक ऑफ फेब देखिएगा आपका क्या हुआ है, बहुत ख़राब निकला था, क्योंकि एक REPORT आई थी और उसके बाद स्टॉक मार्केट बजट की अपडेट के बाद भी सुधर नहीं पा रहा था, क्योंकि आपको पता है ये एक बड़ा ग्रुप है और अचानक से ये देखिएगा इस तरीके से जब सत्तर अस्सी परसेंट साठ परसेंट के स्टॉक्स में गिरावट होगी तो मार्केट उस पर रिएक्ट करता है। तो अब देखिएगा इन्वेस्टर क्या कह रहे हैं कि अडानी जी का ये खुद का इशू है, ये कोई भी देखिएगा इंडियन कैपिटल मार्केट का इशू नहीं है। The Adani sell off isn't an India issue because the governance standard of many Indian company are par with global ones. तो आपको पता है कि कहीं ना कहीं, कभी ना कभी, किसी ना किसी ग्रुप से रिलेटेड, कॉर्पोरेट गवर्नेंस से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आती रहती हैं। I have become more bullish, यहाँ पे अगर आप देखेंगे, said veteran emerging market investor Mark Mobius. तो अगर आप देखेंगे तो इंडिया के कैपिटल मार्केट को लेकर बहुत सारे लोग बुलिश हैं इस साल। India is now has attracted international attention and investor will realize that the Adani case is an abbreviation. तो आप समझ सकते हैं कि अडानी जी के पर्टिकुलर अपडेट को बहुत तरीके से अगर आप देखेंगे किनारे किया जा रहा है। Mobius said he is looking to buy technology, infra and healthcare stock. He told Bloomberg late last month that he plans to put more money in into the Indian market और फ्यूचर मार्केट is great. तो आप समझ सकते हैं कि इस बात को बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट देते हुए कई सारे लोकल फंड मैनेजर का क्या किया गया, सर्वे कराया गया। और जब सर्वे कराया गया तो 22 लोकल फंड जो थे उन्होंने क्या कहा है, वो पूरी तरीके से बुलिश है इंडियन स्टॉक मार्केट को लेकर और वो अडानी जी के अपडेट को इतना ज़्यादा वैल्यू नहीं दे रहे हैं। Only two were bearish while four other were neutral. तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अगर ये चीज़ें देखने को मिल रही है कि मोस्ट ऑफ द देखिएगा जो फंड मैनेजर हैं वो इंडियन स्टॉक मार्केट को लेकर बुलिश हैं, तो पैसा कौन डालेगा? पैसा देखिएगा तीन महाशक्ति है, एक D I S, F I S, retail investor. तो रिटेल इन्वेस्टर तो ऑलरेडी देखिएगा काफी पंप अप कर रहा है पैसा, और D I I second particular चीज है, और थर्ड हो गया एफ I I, अगर वो पॉजिटिव हो जाते हैं तो फिर इंडियन स्टॉक मार्केट एक देखिएगा ग्रोइंग ट्रैक पे वापस आ जाएगा।
और जो एफ I Is हैं उनके लिए जो देखिएगा REPORT आई है उसमें भी पता चला है कि वो अब लेस कंसर्न्ड है। ये जो अडानी जी से रिलेटेड कोई भी पर्टिकुलर देखिएगा अपडेट आ रहा है, वो फॉरेन फंड बूस्ट कर रहे हैं इंडियन स्टॉक मार्केट में, और आगे चल के देखिएगा आपको बड़ा फॉरेन इन्वेस्टमेंट देखने को मिलेगा इंडियन स्टॉक मार्केट में अकॉर्डिंग टू दिस सर्वे, जो कि इंडियन स्टॉक मार्केट के लिए बहुत ही पॉजिटिव अपडेट है। तो कल के लिए बहुत ही पॉजिटिव अपडेट है। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.